दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आज मॉर्निंग में मैंने ये नाश्ता बनाया था, बहुत ही टेस्टी बना था। इसके लिए मैंने आलू उबले हुए ले लिए हैं, आधा किलो करीब आलू है। और यहाँ पर कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा तेल गरम कर लिया है, सरसों का तेल यूज़ किया था यहाँ पर मैंने। और यहाँ पर जीरा चटकने तक जीरा डाल दिया है आधे चम्मच। और ये मैंने हरी धनिया, मिर्च और लहसुन की एक चटनी तैयार की थी, इसको मैं इसी तेल में डाल दूँगी और लगातार चलाते चलाते इसको भूनेंगे। ये देखिए, इसको ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, जल्दी ही ये तेल छोड़ देता है। और यहाँ पर जब भुन जाए थोड़ा सा तो यहाँ पर मैं हींग ऐड कर रही हूँ। हींग ऑप्शनल है, मिलाएंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। फिर नमक डाल करके मैं इसको थोड़ा सा भूनूंगी और जो उबले हुए आलू हैं इसमें हम मिक्स कर देंगे। दोस्तों, यहाँ पर मैं बता दूं कि अगर ये रेसिपी मेरी आपको ज़रा भी पसंद आएगी तो लाइक शेयर कम, कमेंट करना नहीं भूलिएगा दोस्तों, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर नहीं पसंद आएगी तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए, दो मिनट भूनने के बाद मैंने इसमें नींबू निचोड़ दिया है। गैस बंद करने के बाद ही इसमें आप नींबू का रस निचोड़ेंगे। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आप यहाँ पर खटाई का भी यूज़ कर सकते हैं। ये मेरे आलू हरे वाले बन के तैयार हो गए हैं। साथ में इसके मैं बना रही हूँ ये कचौड़ियाँ। कचौड़ियों के लिए मैंने यहाँ पर गेहूँ का आटा लिया हुआ है। दो कटोरी गेहूँ का आटा है जिसमें मैंने आधे चम्मच अजवाइन, मंगरेल, नमक ऐड कर दिया है। और यहाँ पर मोयन देने के लिए मैंने बीच में जगह बनाई और थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल इसमें मैंने मोयन देने के लिए यूज़ किया है। आप चाहें तो घी का भी यूज़ कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो। और यहाँ पर मैं इस, इसका एक सख्त सा आटा गूँथ लूँगी और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके यहाँ पर मैं इसका आटा गूँथ रही हूँ। आटा गूँथने के बाद मैंने यहाँ पर कचौड़ियों के लिए तेल चढ़ा दिया था। तेल अब गर्म हो चुका है और इस तरह से छोटी-छोटी कचौड़ियाँ इसमें मैं तल लूँगी। दोस्तों, ये नाश्ता आप बना करके बच्चों के टिफ़िन के लिए भी दे सकते हैं या ख़ुद भी खाइए। सर्दियों में इस तरह के गरम-गरम आलू हरे वाले और ये कचौड़ियाँ बहुत ही मज़े देती हैं। एक बार बना के ज़रूर खाइएगा और कमेंट में बताइएगा ज़रूर कि कैसे बने हैं। कचौड़ियाँ इस तरह से छोटी-छोटी रहेंगी, थोड़ी सी मोटी बनाइएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देती हैं। और इस तरह से करारी करारी लाल लाल कचौड़ियाँ हम तलकर तैयार कर लेंगे। और इसको मैंने चाय के साथ सर्व किया था, ये हरे वाले आलू, कचौड़ियाँ और चाय। दोस्तों, बहुत ही मज़ा आ गया था खाने में। एक बार बनाइए और खा करके बताइए कैसी बनी थी। और ये देखिए, तैयार हो गई हैं हमारी क्रिस्पी करारी कचौड़ियाँ और ग्रीन वाले chatpate aalu. इन आलूओं को आप सिर्फ ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं।
हाँ।
ऊपर से थोड़ी सी नमकीन और थोड़ा सा छोटे कटे हुए प्याज डाल करके सर्व करिए, बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों।
नेल्स तो नहीं खाना।
धन्यवाद। अगर आपको पसंद।